बढ़का समचार मा नजर दूड़ाय के बाद बेरा है खबर 36 के खबर 36 मा आवा देख्थन खबर विस्तार से बालोच जिला सत्र नयाले दुषकर्म के एक मामला मा केश के सुनवाई करके आरोपिला फांसी के सजा सुनाय है ये फैसला संभावता बालोच जिला के अब तक के सबले बढ़का फैसला है ये फैसला आए के बाद फैसला लले के लोगन मनमा खुसी के लहर्द है देखाओ खास रिपोर्ट ग्यारा बचर के नुनी ला बाहर घुमाई के बहाना करके जंगल ले गई इस और दुशकर्म करे के बाद आरोपी हा घटना के जानकारी कोनो ला जहन हो करके हत्या करके लाश ला जंगल मा फेक दे रही इस घर ले गई अब नुनी के पता नहीं मिले ले परिशान मा था पिता मन दली राजहरा थाना मा रिपोर्टर्च कराई जिकर दू दिन बाद पुलिस ला नुनी के लाश कोकान घाटी के जंगल मा मिल इस दली राजहरा पुलिस मामला के करीबी जाच परताल कर नौ जून 2017 के आरोपिला गिरफतार कर न्याले मा पेश करेज इमामला मा बालोजिला सत्र न्याले हा पाकसो एक्ठ नाबालिके अपहरन दुशकर्म औँ हत्या कर साख्ष छिपाए के आरोप सिद्ध होए मा आरोपिला फांसी के सज़ा सुनाईस इफैसला के आए के बाद अधिवक्ता मन इला इतिहासिक फैसला बदाईस अव कहिस कोट के ए फैसला ले समाज में एक बढ़का संदेश चाहिए अव महिला मन के खिलाफ होए वाला अपराध मा कमिया ही एसन अपराध ही मनला एसन ही सजा होना चाहिए ताकि महिला अव बेटी मन सुरपशित रह सके एक एतिहासिक फैसला है जो पासको जैसे मामलों में जिसके नाबालिक लड़कियों को जिसके बलतकार और हत्या संदी अपराध होते हैं इस संद में एक नियाला दिया है उन्होंने धारत 302 जो आजिवन कारवास हमेशा दिया लेकिन पहली बार ऐसा हुआ है कि उन्हें न घुर्पाना कुल 7000 रोपर किया है परकड़न आसा 11 वर्सी बालिका को आरुपी ने उसके घर से घुमा कर लाता हूं करके जंगल में ले गया कोकाणी की जाडियों में और वहां उसके सांथ दुसकर्म किया बलतकार किया और उसके सीर पर प्रहार करके उसको हत्या भी कर द बालोद ले डिजिटल रिपोर्टर जागेश्वर सिन्हा के रिपोर्ट